नमस्कार दोस्तों, दिवाली का त्यौहार सर पर है और इस त्यौहार के कारण घर में साफ सफाई को लेकर पति पत्नी के बीच में लड़ाई का ग्राफ तेजी से बढ़ता जा रहा है और इसने गंभीर समस्या का रूप धारण कर लिया है। हमारे संवाददाता ने अभी विश्वस्त सूत्रों से बताया है कि लोकसभा में आज इस समस्या के ऊपर बड़ी गहमा गहमी से चर्चा हुई है और तुरंत सरकार ने फैसला लेते हुए एक बिल पारित किया है और तीन नियम बनाए गए हैं। पहले नियम के अंतर्गत यदि मकान, घर या फ्लैट पत्नी के नाम से है तो उस घर में 100 प्रतिशत सफाई की जिम्मेदारी सिर्फ पत्नी की होगी। यदि पति स्वतः कुछ कार्य करना चाहे तो पत्नी उसमें व्यवधान उत्पन्न नहीं करेगी। दूसरा नियम यह है कि अगर लड़की के पिता ने घर दहेज में दिया है तो उस घर में 80 प्रतिशत सफाई की जिम्मेदारी पत्नी की होगी और 20 प्रतिशत सफाई का काम वह पति से कहकर अपने आदेशानुसार करवा सकती हैं। नियम तीन के अंतर्गत यदि विवाह के बाद पत्नी पति के पारंपरिक आवास में आकर रहती है तो उस घर में सफाई की 90 प्रतिशत जिम्मेदारी सिर्फ और सिर्फ पति की होगी। 10 प्रतिशत काम घर के ऊपरी सफाई का रहेगा, जैसे कि छत के जाले साफ करना, पंखे साफ करना, ये 10 प्रतिशत काम पत्नी को करना पड़ेगा। तो सरकार के इस नियम का पालन कीजिए और हर्षोल्लास के साथ दिवाली के इस महापर्व को मनाइए। आप सबको दिवाली के पर्व की हार्दिक शुभकामनाएं। धन्यवाद।